तो अपने competitive के सिनारियो के अंदर तुमने इस से ज़ादा shocking चीज पहले कभी शायद ही सुनी होगी क्योंकि यार इतनी बड़ी चीज हो गई इंडिया की नहीं वर्ल्ड की सबसे बड़ी टीम Nova Esports ने अपने IGL को ही रिलीस कर दिया है मतलब तुम खुद सोच के देखो जिस टीम के नाम पे 4S tier के gold medals हैं उसने अपने line-up के leader को ही रिलीस कर दिया मतलब he is available for any team जो भी team P.E.L. के लिए इतने रुपे देके इनको उठाना चाती है वो उनी की team का अब हिस्सा बन जाएंगे मतलब जो legacy create करी थी Nova के team ने वो अब खतम हो चुकी है तो ये वीडियो जीमी को एक tribute वीडियो होने वाले है जिसमें हम नज़र डालने वाले है इनके best klutches और best rotations पे जिस तरह के काई दिमाग लगा लगा के जिताते थे Nova को और इस वीडियो में आपके लिए एक ऐसा प्राइस है जिससे आपकी लाइफ में कभी entertainment खतम नहीं होगा तो आपको मिल सकता है brand new sony playstation 5 वो भी सिर्फ एक रुपे में कैसे जीतना ही है जानने के लिए वीडियो को इंट तक देखना जीमी का अगर तुम लोगों को याद हो तो इतने जादा guts थे इस player के अंदर कि ये rotation कराते थे ऐसे PMGC के tournament में कि कूपे पे चड़ के angle बना रहे हैं तीन बंदे एक साथ travel कर रहे हैं फिर इस तरह से zone दिलाना जहांपे final circle में जलती वे बगगी लगा रहे हैं और पूरी team को zone दिला रहे हैं जहांपे सारी teams जो हैं सामने वाली वो खुद rotation के बीच में पकड़ी जाती थी और वहां से nova kills पे kills निकालती चली जाती थी और पूरा game अपने हाथ में कर लेती थी फिर उसके बाद ये rotation भी तुम लोगों को यादी होगी जो PMGC के finals में सारी बड़ी बड़ी टीम्स के नाक के नीचे से सीधा बीच ओ बीच से यासनाया के सारे घरों के बीच ओ बीच एकदम VTR जैसी टीम के नाक के नीचे से नोने rotation कर दी थी पूरी ये वीडियो से जादा क्लियरली समझ मैंगा किस तरीकी की rotation थी एकदम यासनाया के बाहर से आते वे सारे घरों में सिंपल एक बंदे की casualty लेके नोने रश कर दिया था जहाँ पर नोवा का बच पाना मुश्किल लग रहा था वहाँ पर सीधा इनोंने strong position लेली zone के बाहर से आके और फिर ये Chinese no loot rotation जहाँ पर उतरती इनोंने गाड़ी पकड़ी अपने teammates को भी बोला यहाँ पर इनके बास में पूरा poaching की था लेकिन किसी ने भी कुछ भी नहीं लूटा हो just basic basic एक gun उठाई और सीधा drop लेते ही यहाँ पर rotation लगा दी थी और फिर वहाँ से second position निकाले थी अपने team के लिए इसके बाद अगली strategy तो आहाहा एकदम चुमेश वरी strategy थी यह लोग हमेशा ध्यान रखते हैं कोई भी fight अगर हो रही है तो एक ना एक बंदा इनका हमेशा off angle पर रहेगा यह कभी भी पूरी fight चारो के चारो बंदे एक साथ गुसके नहीं रहते हैं पहले तो यह 3-1 split ले रखा है जहां पर off angle hold कर आ रखा है order को और पीछे से जो भी बंदे आ रहे थे इनकी तरफ से वो सब के सब मर रहे थे यह गाड़ी से इनको उतरने भी नहीं दिया सही से हर तरफ से इनको मार दिया बस एक order को भेज दिया वहाँ पर उसकी वज़ा से पीछ से कोई भी बंदा जा ही नहीं पाया 3v3 की फाइट कर दी 4v3 से और पॉजिशनिंग देखो पैराबॉय कोने में चुप गए यहां से जिम्मी कोने में चुप गए और बीच का बस फ्रूजन जो है वो मॉवमेंट दे रहे हैं इन्हों ने अपने आपको साकरफाइस करवाया जैसे डिस्ट्राक्शन हो और और दोनों बंदे पकड़े जिम्मी और पैराबॉय जिम्मी ने देखो यहां पर कितनी बढ़िया पोजिशन ली थी PMGC में ही जहां पर STE की टीम कोने 3v4 में पूरा मार दिया एक इनकी एंगल की वज़ा से ही पूरी 1v3 ने निकाल दी थी आखेले तो चलिए हब बात करते हैं कि कैसे आप जीत सकते हैं एक brand new PlayStation 5 पांच में को Indian D20 League का मैच है राजसान और गुजरात के बीच में मैच से पहले description में दिवे लिंक से डाउनलोड करो माई 11 Circle अभी और टीम बनाओ डाउनलोड करके giveaway contest जॉइन करो और जीतो Sony PlayStation 5 इस contest की entry fees is only rupees 1 और ये contest सिर्फ 5 में के मैच के लिए ही valid है सिर्फ मेरे subscribers के लिए और मेरे ही link से active होगा tournament के हर match day में mega contest join करो और जीतो 1 करोड और second price में मिलेगी चमचमाती महिंदर थार description में दिवे link से डाउनलोड करो और यूज करो मेरा coupon code MECNEW तो deposit करते ही मिलेगा 20% extra cash download the app from description and make your team for Rajasthan vs Gujarat matches on my 11th circle now फिर दुबारा से क्या performance यहां पर भी दिखाई थी इनों ने जहां पर Paraboy इनके finish हो गए थे तो तुरन स्मोक करना start करा damage देना start करा केवल यहां पर frozen और Jimmy बचे थे क्योंकि Paraboy को यहां पर revive नहीं मिल पाता है और order जो इनके main assaulter ने team के वो भी यहां पर कूदने के चक्कर में नौक हो जाते है main दो बंदे इनके टीम के Paraboy और order यहीं पर खतम होगा है सामने vampire e-sports जैसी धाकर टीम थी तब वैसी situation में smoke करके smoke का use करके लंबा लंबा जिगल दे दे के 1v3 अके ले करा pure close range वाली gun fight में तीनों को मार दिया vampire e-sports जैसी team को एक crucial chicken dinner vampire e-sports के मूँ से यहां पर चीना था उसके बाद में यहां पर एक rotation देखना यहां पर इनके पास में zone था अच्छा कासा अब Jimmy देखो right side से गाड़ी लेके कैसे entry देंगे अभी circle कटा भी नहीं लेकिन फिर भी दो बंदे पीछे छोड़के आगे zone बनाने लग गए सीधा zone कटने से पहले ही यहां पर ridge बकड़ी खुद से ही lead भी करा और खुद से ही यहां पर scout भी किया जिसके लिए order से पहले यहां पर दो स्मोक्स करवाए और इनी दो स्मोक्स के सारे order की गाड़ी चलवाई उपर आगे उनको position दिलवाई अब order अकेले यहां से नेड करेंगे जाके यहां से zone भी close in होना स्टार्ट हो गया और इनकी fight चल रही है प्रॉपर order सीधा सीधा रश करते जाते हैं पीछे से king और para boy के cover के दम पे आगे push करते हैं यहां से king knock निकलते हैं यहां से jimmy एक nate से knock कर देते हैं अभी 5 second पहले तक जो team lower ground पे थी 5 second बाद में ही सीधा team के ओपर चड़ गई जे टीम के सारे बंदे बाग गए बिना कोई casualty लिए तीन के लिया पर बटोरती है और यह सब भी तब जब blue zone पूरा close in हो रहा था बाहर से इस तरीके से लड़ लड़के नोवा के टीम को पूरा zone दिलाया करते थे जीवी क्योंकि higher ground पे जे टीम बैटी थी तो पहले उसको भगाया zone closing होते होते और उसी higher ground का use करके अब rotation करी यहां से उपर की side से लास्का जो इकलौता जे टीम का बंदा बसता है वो भी यहां पहले minute हो जाता है और फिर यह style कुछ टाइम पहले तक वो अब फिर dominant position में बैट जाती है क्योंकि Jimmy ने यहां पे on the spot दिमाग लगाया कि circle कटे ही इनको उपर की side से fight लेनी है circle कहीं और कटता तो इनकी strategy कुछ और भी रह सकती थी तो जो बंदा इस level के competition में इतने बढ़िया तरीके से on the spot दिमाग लगा सकता उसको नोवा ने कैसे release कर दिया मेरी समझ के बिल्कुल बहार है और एक कमाल की बात बताओं ये भी इनके एक no loot rotation ही थी जहां पे इनके उतरते उतरते ही circle बन गया था तो तो तुरंत इन लोगों ने गाड़ियां उठाई बिल्कुल zero के बराबर loot लेके सीधा गाड़ी पे चड़ गए सारे के सारे और तुरंत जहां पे नो ने position बनाई अच्छी कासी लंबी rotation देने के बाद में जहां पे ये रुके लास्ट तक के circle भी इनके वहीं बने और वहीं से नो ने इस तरीकी की rotation दी जो मैंने भी पहले बताई आपको और ये तो थी इनकी किस तरीकी की strategy स से rotate करवा देते हैं अलग-अलग situation में अब बात करें इंडिविज्वल performance की तो ये देखो clutches इनके तो ये वाला clutch है STE के SZ वाले line-up के against PMGC scrims का अब क्योंकि यहां पे एक बंदा नौक हुआ है तो इनको पता है push आना ते है तो तुरंत hold करते है position और देखो कितना बड़ कर देती और इनके लिए फिर मुश्किल होता अब यहां पर सीधा एक नौक करके पूरा finish डाल दिया अब तीन बंदे रहते हैं तो यह से grenade को करते हैं कोशिश करते हैं कि एंगल निकालने की कोशिश करते हैं नीचे खड़े-खड़े को करते हैं तब भी बंदा नी फूटत देते हैं आप presence of mind देखो कि लड़ा के नेड फिकते तो नेड नहीं फूटता तो तुरंत नीचे आके तब जब बंदे चड़ रहे हैं तब ही एकदम से दिमाग लगाते हैं नीचे से मारने का grenade की direction on the spot बदल दी फिर पूरी कोशिश करते हैं सामने से बंदों को रोकने की बंदे नहीं रुकते हैं इस टाइम पर 30 HP बचे हैं बंदे पूरा चाड़ रहे हैं इनके उपर तो पूरा टाइम विस करा देते हैं कि पैरा बॉय आए पीछे से बंदा उतरता है तो तुरंत उसके उतरने से पहले ही finish कर देते हैं तुरंत वापिस घर में आते हैं प्रेडिक्शन के साथ में आखरी बंदे को फिनिश करते हैं और अपने टीमेट्स को बचा भी लेते हैं उसके बाद मेरे डालो यह एलजीडी के अगेंस्ट 1v4 पर अब यह देखो लेफ साइट से नौक करने के बाद में राइट साइट से जाके दूसरे बंदे को डाउन उसके बाद LGDK यह दोनों बंदों को फिनिश करते हैं इन दा मीन टाइम इनका एक बंदा फिनिश जाता है फिर तीन बंदे जो है यह बाकी के दोनों बंदों पे रश करते हैं LGDK यह भी मैच P.E.L. कई था जहां पर सीधा मूपे चड़के सारे बंदों को यह अकेले पे पबजी मुबाइल की वर्ल्ड की सबसे जादा सक्सेस्फुल टीम का लीडर था ये और पैराबॉय फ्रोजन किंग जैसे प्लेयर्स को लीड किया इसने ऐसे प्लेयर को कोई टीम क्यों ही रिलीज करना चाहेगी आई बिलीव कुछ परसनल रीजन के चलते ये सब हो रहा होगा रीजन चाहें जो भी हो इस लेजेंड को और नोवा के उस लेजेंडरी लाइन अप को लोग मिस बहुत जादा करने वाले हैं और अगर आपके पास में है की क्यों यह सब हुआ तो मिरेको कमेंट सेक्सिन में जरूर बताना और मिलते हैं नेक्स वीडे में तब तक के लिए बाइ बाइ और डाउन लोड टकरना प्लेस्टेशन 5 जीतने के लिए वो भी एक रुपे में जीतो एक करोण रुपे और एक महिंदर अथार और बीस परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा आपको फर्स डिपॉजिट में लिंक है डिस्क्रिप्शन में और पेंट कॉमेंट में